एक डायलॉग है मैम, जब तक बैठने को ना कहा जाए चुपचाप खड़े रहो, ये पुलिस स्टेशन है, तुम्हारे बाप का घर नहीं। तो आ, पुलिस की जो फिल्मों में जैसा हमने देखा, एक बच्चन साहब ने जंजीर में ऐसा बोला, फिर सलमान भाई आए, इतने छेद करेंगे, इतने छेद करेंगे, फिर सिम्बा, सूर्यवंशी। असली पुलिस कैसी होती है, कितनी स्मार्ट होती है?
देखिए, फिल्म जगत रियल जगत से बहुत डिफरेंट है और फिल्म जगत में ग्लैमराइज करने की आवश्यकता रहती है, थोड़ा सा ड्रामेटाइज करने की आवश्यकता होती है, पर real life policing is very different. Real life policing में चैलेंजेस बहुत होते हैं और uh, जो एक एक्सपांस ऑफ वर्क फील्ड होती है that is huge. और एक पुलिस अधिकारी को या पुलिस कर्मचारी को जो 24 घंटे में काम करने पड़ते हैं वो आप सोच भी नहीं सकते। uh, पुलिस की नौकरी is something to do with law and law requires that it should be abided by the citizens and the police must enforce the laws. तो एक कोर्सिव नेचर तो by birth of the profession ही है कि आपको लॉ अबाइड करवाना है सिटीजन्स से एंड जो उसका ब्रीच करते हैं तो उनको पनिश करना है। तो by birth of the profession एक कोअर्सिव नेचर तो है, पर आज let me tell you कि police has come a long way from what it was in yester years. आज हम चाहते हैं, जैसे कि आप स्मार्ट सिटी के संबंध में इस चर्चा को कर रहे हैं, कि हमारी पुलिस भी स्मार्ट हो और पुलिस कम्युनिटी पार्टिसिपेशन भी इंश्योर करे, ताकि हमारे जो जनता है वो ये महसूस कर सके या ओन कर सके that this is our police. और उसके लिए हमारे जहन में जो बिहेवियरल चेंज, जो एटीट्यूडनल चेंज आने चाहिए, उसके लिए हम भरसक प्रयास कर रहे हैं that we should be a people's friendly police. जो इनोसेंट है, जो सच्चा नागरिक है, उसके लिए हम एक मजबूत पिलर के रूप में खड़े हों और जो क्रिमिनल एलिमेंट है उसके लिए बेशक दहशत।
अच्छा, एक आपने जो फ्रेंडली वाली बात कही, मैं एक सवाल सबसे पूछना चाहूंगा, पुलिस का नाम सुनते ही डर किस किस को लगता है, चाहे कुछ किया हो या ना किया हो, सच सच बताना, हाथ खड़े करना। कोई नहीं डरता। <laughs> मतलब Agra Zone की एडीजी हमारे सामने है एंड you are saying कि कोई पुलिस से डरता नहीं है। बट एक जो मैम जनरल पब्लिक में है कि मतलब अगर कुछ हुआ तो उनको लगता है कि पुलिस स्टेशन जाना ना एक खौफ का काम, कि पता नहीं किस तरीके से डील किया जाएगा, पता नहीं किस भाषा में बात की जाएगी। हालांकि आजकल तो ऑनलाइन उस, उस पर भी हम बात करेंगे। तो इस चीज को ठीक करने के लिए, हालांकि मैं अब देखता हूं जितने सीनियर ऑफिशियल्स हैं पुलिस के, they are on social media, they are interacting with people, police के हैंडल से बड़े अच्छे अच्छे मीम शेयर किए जाते हैं।
बिल्कुल जी, बिल्कुल
Even I get tweets from Hyderabad police, वो लोग कुछ कुछ करते हैं, दे सेड कि प्लीज रीट्वीट।
जी।
सो इस चीज को ठीक करने के लिए कि आम आदमी जो है वो डरे बिना थाने चला जाए कि भाई मेरे साथ ये हुआ है, what you are doing?
जी, मेरे ख्याल से आप अपने प्रश्न में ही स्वीकार रहे हैं दैट ये बदलाव आ रहा है एंड वाकई में ये बदलाव आ रहा है। And now police wants to reach out to the masses. हम जनता के दरबार में उतर के जाना चाहते हैं। और मैं इसका एक आपको जीवंत उदाहरण Agra Zone का बताऊंगी। अ, जब मैंने Agra Zone में अ, चार्ज लिया अगस्त 2023 में, तो मैंने देखा यहाँ पर जो क्राइम पैटर्न था, क्राइम अगेंस्ट विमेन बहुत तादाद में था। एंड मुझे ऐसा लगा कि वेस्टर्न यूपी में क्राइम अगेंस्ट विमेन इतना क्यों है, because it's a progressive state. So I try to study कि क्या कारण है जो ऐसा हो रहा है। तो कुछ पैटर्न्स मेरे सामने आए और उन्हीं पैटर्न्स पर हमने डिसाइड किया कि हम कम्युनिटी के बीच में जाकर काम करेंगे। And we gave rise to Operation Jagriti.
Yes, जो
So that was an intensive community outreach program for safety of women and, uh, awareness of girl child. इससे हमको जो एक कोलैटरल एडवांटेज मिला कि हमारा जो, uh, ब्रिज बिल्डिंग विद पब्लिक था वो बहुत मजबूत हुआ और एक पुलिस की छवि और पहचान आम आदमी में जाकर बहुत अच्छी और सुदृढ़ बनी। एंड आप विश्वास नहीं करोगे कि आज की डेट में मेरे जोन में मैं ये गर्व के साथ कह सकती हूँ कि लड़कियाँ, महिलाएं निडर बेखौफ होकर पुलिस स्टेशन पर आकर अपनी समस्या दर्ज करती हैं और यदि उनसे कोई गलती हुई है तो वो भी आकर वो कहने में सकुचाती नहीं है। So this is a huge change. जब अधिकारियों से शासन के निर्देशों के अनुरूप इस तरह का एक कम्युनिटी आउटरीच होगा तो निश्चित रूप से वो गैप जो है पब्लिक और पुलिस के बीच में वो कम होगा।
अच्छा मैम, अ, आपके जोन में आगरा आता है, वृंदावन आता है, जहाँ टूरिस्ट बहुत ज़्यादा आते हैं, फॉरेन टूरिस्ट बहुत ज़्यादा आते हैं।
जी जी जी।
अभी हाल ही में एक स्पेन की महिला के साथ रेप का इंसिडेंट भी हुआ। तो ख़ास तौर पर फॉरेन टूरिस्ट की सेफ्टी के लिए आप क्या कुछ your planning, you have planned and your thinking कि और किया जाना चाहिए?
ये देखिए, हमारे लिए चाहे वो डोमेस्टिक ट्रैवलर्स हों चाहे वो इंटरनेशनल ट्रैवलर्स हो, every human life is important for us और उसकी सुरक्षा के लिए हम कटिबद्ध हैं।
चूँकि मथुरा वृंदावन एक दर्शनीय स्थान है, एक तीर्थ स्थान है और वहाँ पर पर्यटकों का, श्रद्धालुओं का आवागमन काफ़ी ज़्यादा होता है। आजकल जो होली का पर्व आने वाला है उसमें भी हमारी लाखों की भीड़ होगी, लड्डू मार होली, लठ मार होली और तरह तरह की होली के रंग रूप। तो हमारा फोकस ये रहता है कि जो भी पर्यटक आए उसको हम प्रॉपर सुरक्षा दे सकें और इसी उद्देश्य से हमने अभी एक टूरिस्ट थाने का इनॉग्रेशन किया है। वो टूरिस्ट थाने का jurisdiction is for the entire district of Mathura and Vrindavan. कोई भी पर्यटक जिसके साथ किसी भी तरह का अपराध होता है वो आके उस टूरिस्ट थाने पर, किसी भी जुरिस्डिक्शन का हो, पर वो आके टूरिस्ट थाने पर अपनी कंप्लेंट दर्ज करा सकता है और उस पर त्वरित रूप से कार्रवाई होगी। दिस टूरिस्ट थाना is also working as information centre. तो जितने भी पर्यटक आ रहे हैं उनको किस तरह से गाइड करें, वो किसी भी आ, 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 गलत लोगों के शिकार ना बने, वो किसी तरह से मिसगाइड ना हो, उनको सही इंफॉर्मेशन पहुंच सके, इसके लिए भी ये टूरिस्ट सेंटर काम कर रहा है। तो हमारा प्रयास ये है कि टूरिस्ट पुलिस स्टेशन को हम सुदृढ़ करें, उसकी नज़र फैलाएं, उसकी वॉच एंड वार्ड ड्यूटीज़ बेहतर करें और जगह जगह पे हम अपने डिकॉय लगाते हैं, सादे कपड़े में भी लगाते हैं और वर्दी में भी लगाते हैं, गश्त भी करते हैं, पेट्रोलिंग भी करते हैं, ताकि इस तरह की किसी प्रकार की वारदात ना हो।
अच्छा, साइबर क्राइम भी इन दिनों खूब है, मतलब आए दिन हम सुनते हैं अकाउंट खाली हो गया, बहुत तरह का साइबर क्राइम भी मुझे लगता है आप तो खैर दो चार होती होंगी, इतने तरह के होंगे कि शायद हमने सुने भी नहीं होंगे, तो उसके लिए कोई स्पेशल प्रोविजन या कोई स्पेशल प्लानिंग?
जी, माननीय मुख्यमंत्री जी द्वारा एक बहुत ही लॉडेबल कदम अभी हाल ही में उठाया गया है, जहां प्रदेश के 75 जनपदों में एक एक साइबर थाने का अनावरण हुआ है। सभी जनपदों में एक साइबर थाना इंस्टॉल हो गया है, इस्टेब्लिश हो गया है। ऐसे ही Agra Zone के सातों जनपद में साइबर थाने का इनॉग्रेशन हो चुका है और वहाँ पर विवेचना की कार्रवाई प्रचलित है। इसके अतिरिक्त जितने भी थाने प्रत्येक जनपद में, उन सभी जनपदों में एक एक साइबर सेल भी गठित किया गया है। इसके अलावा हमारे जो विवेचक हैं, जो इन्वेस्टिगेटिंग ऑफिसर्स हैं, वो हो सकता है टेक्नोलॉजी से उतने अब्रेस्ट ना हो, तो उनको एक स्किल अप करने के लिए साइबर क्राइम का जो वर्टिकल है उसके द्वारा सभी जनपदों के विवेचकों को साइट ट्रेन नामक एक ट्रेनिंग प्रशिक्षण दिया गया है, जो काफ़ी हाई लेवल की ट्रेनिंग मानी जाती है और तीन कड़ियों में वो होती है। तो हमारे जोन के सभी विवेचक, राधा उत्तर प्रदेश के सभी विवेचक उसमें ट्रेन हो चुके हैं और Agra Zone ने एक स्टेप जा, आगे जाकर एक जोन की तरफ से साइबर ट्रेनिंग की एक इन्वेस्टिगेशन मैनुअल यानी कि एसओपी गाइडलाइन भी बना दी है ताकि विवेचक अच्छे से समझ सकें कि उनको नेक्स्ट स्टेप क्या करना है। देखिए, साइबर इन्वेस्टिगेशन में बहुत सी चीज़ें होती हैं जो नॉर्मल इन्वेस्टिगेशन से के अतिरिक्त भी होती हैं, जैसे you have to preserve the evidence. Preserve evidence of cyber nature is very different from normal evidence. तो ये सारी चीज़ें हम अच्छे से उनको उसमें पारंगत बना सकें, उनको अच्छे से समझा सकें, इसके लिए जोन लेवल से भी ट्रेनिंग प्रशिक्षण दी गई है और एक बुकलेट तैयार करके सभी विवेचकों को बांटी गई है। साइबर फ्रॉड इस क्षेत्र में है, मथुरा, आगरा, ये साइबर फ्रॉड के कुछ हब्स हैं और हम ये प्रयास कर रहे हैं कि मोबाइल फ्रॉड, साइबर फ्रॉड्स, इन पे हम जितनी जल्दी सफलता हासिल कर सके तो वो हम करें। इसमें दो चीज़ें हम और कर रहे हैं। यदि कोई साइबर कंप्लेंट लिखी जाती है तो उस पर अकाउंट को इमीडिएटली फ्रीज कर दें। अगर कोई मॉनेटरी लॉस हुआ है तो साइबर अकाउंट में आ, को immediately, I mean the account should be frozen immediately. और उसके बाद जब वो फ्रीज हो जाता है तो आ, कुछ समय के बाद जो सस्पेक्टेड मोबाइल्स हैं उनको ब्लॉक करना और उस फ्रोजन अमाउंट को विक्टिम को वापस लौटाना, तो ये सारी प्रक्रिया भी हम कर रहे हैं ताकि जो इन्वेस्टिगेशन है वो सही मायने में it is complete and logical.
अच्छा, एक और प्रजाति इन दिनों बहुत प्रचलित है जो रील्स बनाती है, रिलेश्वर। वो बहुत कई बार ऐसी हरकतें होती हैं कि जान जोखिम में डाल देते हैं या और वो रील्स बड़ी वायरल भी हो जाती हैं। आप में से बहुत से लोग रील्स देखते होंगे, कई तो कंटिन्यू जो है सुबह टाइम ही यही होता है कि हाँ एक के बाद एक के बाद एक रील्स देखे जा रहे हैं। तो ऐसे कंप्लेंट्स जो हैं वो आपके पास कितने आते हैं और उनसे कैसे डील करते हैं?
जी, इस तरह के कंप्लेंट्स बहुत आते हैं कि फलाना का किसी अनडिजायरेबल उसमें रील बना दी गई और उसको वीडियो को वायरल कर दिया गया। दिस इज़ वेरी अनफॉर्चुनेट और इसलिए हम अगेन इस पर जागरूकता फैला रहे हैं थ्रू ऑपरेशन जागृति कि जो बच्चे बच्चियां हैं वो समझें that nothing is safe over cyber space. So जो साइबर सेफ्टी के डूज एंड डोंट्स हैं उसको समझना बहुत ज़रूरी है। और हम अक्सर इसको समझते हैं कि ये खेल है कि रील बना के डाल दो या कुछ भी वीडियो बना लो और वो शायद पब्लिक स्पेस पे नहीं जाएगा, पर ऐसा नहीं होता है। एनीथिंग विच इज़ डिजिटाइज्ड या any content which comes on the net is likely to get misused और उससे आपको बहुत से प्रॉब्लम्स का शिकार बनने का आप अपॉर्चुनिटी दे रहे हैं। तो ये अवेयरनेस आना बहुत ज़रूरी है और इसके लिए हम अवेयरनेस ऑपरेशन जागृति के थ्रू ला रहे हैं।
एक ऐप पहचान भी आपने जो है शुरू की, मैं चाहूँगा उसके बारे में भी आप बताएँ, वो भी बहुत चर्चा में रहती है।
जी। जी, ऑपरेशन पहचान मेरे प्रेडिसेसर द्वारा शुरुआत की गई थी इसकी और आज हम लोग लगभग एक डेढ़ साल से इस ऐप का प्रयोग कर रहे हैं, जो बेसिकली हमारे जोन के क्रिमिनल्स हैं, चाहे वो माफिया हो, चाहे वो टॉप टेन हो, चाहे वो वांछित अपराधी हो, चाहे वो इनामिया हो, उन सब का ब्यौरा right up to the beat constable level है और हम उनका किस तरह से डेली सत्यापन करते हैं, डेली वेरिफिकेशन करते हैं, वो सक्रिय हैं नहीं है, मतलब जो पुलिसिया निगरानी होती है उसका कार्य हम इस ऑपरेशन पहचान के थ्रू करते हैं। और इसके बारे में मैं ये बता सकती हूँ कि ये, ये एक इतना फैंटास्टिक ऐप है जो क्राइम एंड क्रिमिनल का कंप्लीट लेखा जोखा होता है and it takes care of all the policing activities that are required.
मतलब उनका विकिपीडिया हो गया एक तरह से <laughs> कि सब कुछ है उसमें।
<laughs> जी जी जी
अच्छा मैम, कुछ ऐसे सवाल हैं जो ना लोगों के जहन में बहुत होते हैं, लेकिन क्योंकि एक पुलिस का डर भी होता है और आप जैसे बड़े अफसरों से बात करने का मौका भी जो है वो बहुत कम मिलता है, तो आज मौका है तो मैं कुछ एक सवाल जो है वो जनता के मन के।
जी जी। बिल्कुल।
अच्छा, एक हम बहुत डायलॉग सुनते हैं, चचा हमारे विधायक हैं, <laughs> तो कभी आता है आपके पास भी कि प्रेशर कि पता है हम कौन है, पिताजी हमारे जो हैं वो एमएलए के फूफा हैं, या मतलब हमारे यहाँ तो मतलब
देखिए, आज की डेट में उत्तर प्रदेश सरकार आ, में जो आ, एक माहौल है, उत्तर प्रदेश सरकार ने जो माहौल दिया है वो I think like never before है। और माननीय मुख्यमंत्री जी के बड़े स्ट्रॉन्ग निर्देश हैं, ज़ीरो टॉलरेंस टुवर्ड्स क्राइम, और किसी की भी गलत सुनवाई नहीं, किसी की भी गलत पैरवी नहीं, do your job as per law as per rule. तो आई थिंक इस तरह का जब एक दिशा निर्देश ऊपर से आता है तो चीज़ें पुलिस वालों के लिए और पब्लिक के लिए और इस तरह के कैटेगरी के लोगों के लिए स्वतः क्लियर हो जाती है। तो इसमें I have not faced any such thing जहाँ इस तरह की स्थिति उत्पन्न होती हो कि चचा हमारे विधायक हैं।
विधायक या वर्दी उतरवा दूंगा या तुमको पता नहीं है मैं कौन हूं।
जी नहीं, जी नहीं।
आप
The rule of law and seriousness of law and order Uttar Pradesh में आज की डेट में कायम है and I am proud to mention that.
अच्छा, एक चीज और मैम, जो नई जनरेशन पुलिस में आना चाहती है, हालांकि अभी बहुत सारे करियर ऑप्शंस हो गए हैं।
जी।
मतलब कुछ वक्त पहले तक ये था कि लड़का पुलिस में चला गया तो बहुत कमाई है भाई, मतलब चार जनरेशन जो हैं वो तर जाएँगी। तो अब जो नई जनरेशन आना चाहती है, आप क्या उन्हें कहना चाहेंगे कि भाई कितनी कमाई है, कितनी नहीं है, कैसे काम होता है, कैसे नहीं होता?
देखिए, ऐसा है कि अ, पुलिस की जो सेवा है वो एक्चुअली में एक सेवा है। एंड मैं आने वाली पीढ़ी को यही कहना चाहूँगी कि आप इस मल्टी डाइवर्स चैलेंज वाले प्रोफेशन में तभी आएँ जब आप में हिम्मत हो, साहस हो और आप uh, समाज के लिए कुछ करना चाहते हैं। एंड आज I can say it कि uh, जो uh, इस तरह की आप uh, बात कर रहे हैं, चर्चा कर रहे हैं, this is not, this may be an exception but it is not the rule. आज मीडिया है, आज uh, इतने सारे हमारे ऊपर there are so many watchful eyes, तो ये स्थिति ऐसी जैसे आप कोट कर रहे हैं संभव नहीं है। और uh, uh, दूसरी चीज़ कि पुलिस में यदि आप uh, uh, एक ग्लोरी चाहते हैं, एक, uh, एक नाम और शोहरत चाहते हैं, तो वो केवल काम से आपको मिलेगा। तो वो आ, मैं ज़रूर लोगों को कहूँगी कि आप ज़रूर आइए, पुलिस जैसा प्रोफेशन नहीं होगा। I am can say that with a lot of conviction, but सेवा भाव से।
अच्छा, एक पुलिस वालों का भी दर्द होता है, मतलब लोग तो यही सोचते हैं कि भाई ये तो भड़काते रहते हैं और ऐसे है, लेकिन एक बार आई मेरा एनकाउंटर हुआ, मेरी कोई गाड़ी वाड़ी चोरी हो गई, तो जो एसआई थे या जो उसके इन्वेस्टिगेटिंग ऑफिसर थे, उन्हें मेरे साथ कहीं जाना था। मैंने कहा तो चलिए, बोले यार बाइक में पेट्रोल नहीं है, और एक्चुअल में उनकी बाइक में पेट्रोल नहीं था। मैंने पूछा, मैंने कहा आपको डीए नहीं मिलता इसके लिए? बोले नहीं यार कुछ नहीं मिलता है। फिर लोग कहते हैं हम रिश्वत लेते हैं। तो ये जेन्युइन प्रॉब्लम है।
देखिए, जो ड्यूटीज़ हैं, नेचर ऑफ ड्यूटीज़ इतनी ज़्यादा हैं कि अगर शायद मिलता होगा तो maybe it may not have sufficed. तो कुछ है छोटी-छोटी समस्याएं, but I am telling you कि ये समय-समय से इन पर भी ध्यान दिया जाता है और इनको भी अपग्रेड किया जाता है। ये जो भी अलाउंस मिलते हैं इनको, वो भी समय-समय से अपग्रेड किया जाता है। तो कभी-कभी गैप हो जाता है, but because the nature of duties is so voluminous. But ऐसा नहीं है कि इन चीज़ों पर ध्यान नहीं दिया जाता है या इनको दरकिनार कर दिया जाता है। शासन और सरकार uh, जो हमारे एम्प्लॉयज़ हैं, जो विभाग के लोगों हैं, उनके वेलफेयर और उनके वेलबींग के लिए बहुत सी इनिशिएटिव्स लिए जाते हैं उनके द्वारा और निश्चित रूप से हम प्राथमिकता में उनके आते हैं।
अच्छा, आपको मैम, अ, फिल्में विल्में देखने का वक्त मिलता?
बहुत कम।
आपका अगर मैं पूछूं कि कोई फिल्मी फेवरेट पुलिस वाला कौन होगा?
अमिताभ बच्चन में भी।
वही जंजीर वाला ही, वही मतलब जो मैंने फर्स्ट डायलॉग बोला।
<laughs> वो तो ड्रामा है, drama has to be appreciated as drama.
हाँ नहीं, मैं ड्रामा में ही पूछ रहा हूँ, मतलब सलमान खान भी पुलिस वाले बन गए, सिंघम, मतलब ये सबको पुलिस वाले बन के जो शोहरत मिली, सलमान खान का करियर रिवाइव ही हुआ दंग-, दबंग से, फिर अजय देवगन सिंघम, हम वही चीज बोलते हैं, तो कहीं ना कहीं पुलिस फैसिनेट तो करती है पर्दे पर, और वो कहीं ना कहीं उसे देख के शायद नई जनरेशन भी जो है वो चाहती भी होगी कि भाई चलो ऐसे ही होता होगा पुलिस का काम, इतना ग्लैमरस होता होगा।
जी जी। जी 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 जी।
क्या उसमें से कितना परसेंट ग्लैमरस होता है या एक परसेंट भी नहीं होता?
देखिए, किसी भी post, not just police, police क्योंकि वर्दीधारी है, फौज भी वर्दीधारी है, तो थोड़ा ग्लैमर एलिमेंट तो परसेप्शन में आ ही जाता है, वास्तव में हो ना हो पर परसेप्शन में आ जाता है। अ, पर any position which is associated with authority, उसमें कुछ ग्लैमर का अंग एक पब्लिक परसेप्शन में होता है। रियलिटी में it is not really so, because आज, uh, अब मैं बता दूं कि कल मैं अलीगढ़ में थी, हाथरस में थी, आज मैं यहाँ हूँ, कल मैं फिरोजाबाद में हूँ, परसों मैं मथुरा में हूँ। It involves a lot, this is at my level. आप समझ सकते हैं कि आईजी के लेवल पे क्या होगा और एसएसपी के लेवल पे तो इससे कई गुना होता है। तो it involves a lot of hard work, और वो ग्लैमर जो फिल्म में दिखाया जाता है वो रियल लाइफ में, real life and real life is very different,
Very different. अच्छा, लास्टली आपसे ये जानना चाहूंगा, घर पे आप कितनी कड़क हैं और कितनी नरम हैं?
ये देखिए सवाल मुझसे कई लोगों ने पहले भी पूछा है, और, um, एक for a lady officer this is very important work life balance.
Right,
और, um, uh, पहले शुरुआती दौर में ये होता था कि जो, uh, चेहरा ऑफिस में था वही चेहरा मैं घर में लेके आ जाती थी, और उससे कई बारी बच्चों पे गुस्सा हो गई या हस्बैंड से कभी, अ, हो सकता मन मोटाव हुआ हो, I don't recollect, अब इतने तीस साल हो गए हैं। बट, अ, धीरे धीरे ये करना भी सीखा कि ऑफिस को ऑफिस में छोड़ के आओ और घर में घर के जैसे रहो। सो एक ये वर्क लाइफ बैलेंस बहुत मुश्किल से आता है, पर इसको आप अपने प्रयास से ही कर सकते हैं और वो करना ज़रूरी है
और ये तो मुझे लगता है हर प्रोफेशन में होना ही चाहिए।
हर प्रोफेशन में।
Thank you so much ma'am.
Thank you very much, it was a lovely talk show.
जी, एक सवाल आप, बिल्कुल sir।
National Chamber of Industry and Commerce के व्यापार सभी उद्यमियों की ओर से और व्यापारियों की ओर से मेरे मन में एक प्रश्न आपके लिए है।
जी।
आगरा स्मार्ट सिटी है या बनेगा, उसके संबंध में।
जी।
आगरा स्मार्ट सिटी बने तो सबसे ज़रूरी है रो, road and transport. Transport system अब आगरा का ट्रैफिक आपके संज्ञान में है। मैं लगभग डेली एमजी रोड से निकलता हूँ, कभी हरी पर्वत की लाइट बंद है, कभी सेंट जॉन्स की बंद है, कभी आगे की बंद है। मैनुअल पुलिस वाले अपना काम कर रहे हैं। क्या अपना नगर स्मार्ट सिटी रहेगा? दूसरी बात, तीन सौ करोड़ रुपया पूरे कैमरे लगा दिए गए, उसकी क्या प्रॉपर मेंटेनेंस है? आगरा की जनता में ये भय रहना चाहिए। मैम आप बहुत अच्छे और सुलझी हुई हैं, मैं यही निवेदन करूंगा कि आगरा की जनता में ये भय रहना चाहिए, ये लाइन से बाहर गए तो कैमरा हमारी फोटो ले लेगा। शुरू में जब लगे बराबर चले, लेकिन आज क्या स्थिति है आप वाकिफ हैं, मैं वाकिफ हूँ। सर्विलांस की बात आती है, सारा कमांड सेंटर बन चुका है, इतना रुपया प्रदेश सरकार, मैं भी मानता हूँ योगी सरकार, हमारे माननीय प्रधानमंत्री, सारी योजनाएं बहुत अच्छी आ रही हैं, नगर शहर सब स्मार्ट करने जा रहे हैं वो, लेकिन जो स्कीमें आती हैं वो महीना, दो महीना, तीन महीना रहने के बाद फिर उसी धरातल पर आ जाती है। हम चाहते हैं स्मार्ट सिटी परमानेंट रहे ना, दो महीने बाद क्यों खराब है? अगर जो उसकी मेंटेनेंस कर रहा है उसकी जवाबदेही सख्ती से होनी चाहिए। यही मेरा।
जवाब ले लेते हैं सर, जवाब ले लेते हैं।
जी, आप बिल्कुल सही बात कही कि स्मार्ट सिटी में सस्टेनेबिलिटी बहुत इम्पोर्टेंट है और इस बात से सरकार संज्ञानित है और इसके लिए कदम भी उठा रही है। जैसा कि आपने कहा जो कैमरे लगे हैं उनका मेंटेनेंस हो रहा है कि नहीं, उनकी एमसी हो रही है कि नहीं, उनका सर्टिफिकेट लिया जाए कि ये चलती हालत में है कि नहीं है। तो ये सारे कदम भी सरकार द्वारा उठाए जा रहे हैं एंड मेरी समझ से ये कि ऑनगोइंग प्रोसेस है, आने वाले दिनों में आपको बेहतर चीज़ें दिखेंगी निश्चित रूप से।
Thank you so much ma'am. उम्मीद करते हैं कि जो हम कॉन्क्लेव भी कर रहे हैं स्मार्ट सिटी, उसमें से भी कुछ ऐसी चीज़ें निकल के आएँ जो कहीं ना कहीं आगरा के लिए और आसपास के जो क्षेत्र हैं उनके लिए बेहतर साबित हो।
जी बिल्कुल, बिल्कुल बिल्कुल, wishing the best.
smart Smart city में एक बड़ा कंपोनेंट था एक कमांड एंड कंट्रोल सेंटर का, और 240 करोड़ रुपए उस पर खर्च हुए।
Thank you so much ma'am.
मुझे लगता है कि कहीं ना कहीं विल की कमी है उसको लागू करने में, और इस तरह के चालान शायद 19 तरह के चालान थे जो हम उससे कर सकते थे, देख सकते थे। सारी व्यवस्था उस कमांड एंड कंट्रोल सेंटर में की गई है। मैं आ, इसका सदस्य भी हूँ स्मार्ट सिटी इसका।
जी जी।
तो जब भी चर्चा आई है तो सबसे ज़्यादा प्रभावी अगर हमको कुछ योजना नज़र आती थी उसमें तो ये सर्विलांस की कमांड एंड कंट्रोल सेंटर की नज़र आती थी। लेकिन उसका क्रियान्वयन कहीं ना कहीं एग्जीक्यूशन जो है, मुझे लगता है कि उसमें विल की ज़्यादा ज़रूरत है, मेंटेनेंस की ज़रूरत नहीं। मेंटेनेंस इनबिल्ट है, जिस कंपनी को दिया गया था उसके पास मेंटेनेंस का का है और कैमरा आमतौर पर ख़राब नहीं होता। हम लोग भी अपने घरों में कैमरा लगाते हैं, सब जगह कैमरे लगाते हैं, ना कैमरा ख़राब होता है ना कैमरा को कोई ट्विस्ट कर सकता है।
जी।
अगर कैमरे को कोई ट्विस्ट कर लेगा या कैमरा कोई चुरा लेगा तो फिर सर्विलांस तो उसका पर्पज़ ही ख़त्म हो गया, क्योंकि एक कैमरा दूसरे कैमरे को कवर करता है।
जी।
तो उसमें कहीं छेड़छाड़ होती नहीं है, कहीं ना कहीं विल की कमी है जो हम इसको कमांड एंड कंट्रोल सेंटर का यूज़ नहीं कर पा रहे हैं। और स्मार्ट सिटी वही है कि तकनीक का ज़्यादा योगदान हो कि बल का नहीं, बल को कम से कम प्रयोग करें और तकनीक को ज़्यादा से ज़्यादा प्रयोग करें जिससे क्राइम कम हो सके।
मैं इस बात से वाकिफ़ नहीं हूँ क्योंकि एक्चुअली आगरा ज्यूरिसडिक्शनली मेरे अंडर में नहीं आता है और यहाँ पे कमिश्नर ऑफ पुलिस बैठते हैं और डिविजनल कमिश्नर, बट इस बात को मैंने ज़रूर नोट कर लिया है and it shall be conveyed to the right authorities.
Thank you so much ma'am, आपको भी निकलना है, वक्त कम है, तो थैंक यू सो मच.
Thank you so much.
आपने सब सवालों का बड़े पेशेंटली जवाब दिया। अभी तक तो मुझसे पुलिस वालों ने सवाल पूछे थे, आरसी कहाँ है, ये कहाँ है, पहली बार मैंने सवाल पूछे तो <laughs> अच्छा लगा। Thank you so much.
Thank you ma'am, thank you Amit.